जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं। Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। Then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि आज के विचार कुछ इस प्रकार से हैं, देख सकते हैं कि इन्हें आप भलीभांति जानते होंगे, अब्राहम लिंकन जी हैं, ठीक है, इनके बारे में चर्चा कीजिएगा बहुत अच्छी तरीके से। आज इनकी वैचारिक दृष्टिकोण को अगर समझें तो देखिए, मैं सिर्फ तैयारी करता हूँ, क्या कह रहे हैं, मैं सिर्फ तैयारी करता हूं और किसी दिन मेरा मौका आ ही जाएगा।
मतलब कि अगर कहा जाए एक उच्च विस्तारित दृष्टिकोण से, मतलब अगर नॉर्मल वे पे सोचा जाए कि हमारी सोच कैसी होनी चाहिए, तो हमारी सोच यही होनी चाहिए कि हमें प्रयत्न करते करते तैयारी इतना परिपक्व बना लेना चाहिए, अपनी तैयारी को इतनी बेस्ट कर लेनी चाहिए कि जो है इतना मालूम होना चाहिए कि मेरा भी मौका आएगा। हम हर चीज़ को किससे रिलेट करते हैं, अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेटेड सारी चीज़ों को याद रखते हैं। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। हमारा विषय चल रहा है भारतीय इतिहास, और भारतीय इतिहास में गुप्त पार्ट पार्ट टू जो है इससे पहले हुआ है, उससे पहले पार्ट वन हमने किया था। आज जो है गुप्त वंश का पार्ट थ्री है, जिसमें हम प्रशासन और अन्य चीज़ों की चर्चा करेंगे, ठीक है, और साथ में प्रश्न करेंगे। आगे बढ़ते हैं आइए। जैसा कि देख सकते हैं कि भारत का इतिहास हमारा विषय है। मैं बार बार बताता हूँ, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, गुप्तकालीन भारत के बारे में चर्चा करेंगे और पार्ट थ्री है ये आज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा, यहाँ एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं आराम से, नॉर्मल वे पे, ठीक है। यहाँ आके मैं समझाने लग जाता हूँ। सबसे पहले हमने देखा श्रीगुप्त के बारे में, जो कि गुप्त वंश के शासक आपके संस्थापक रहे। देन उसके बाद घटोत्कच के बारे में चर्चा हुई। घटोत्कच के बारे में ज़्यादा नहीं याद रखना है, गुप्त गुप्त वंश के सेकंड जो है राजा थे, इस प्रकार से याद रखना है। चंद्रगुप्त प्रथम जो कि वास्तविक संस्थापक रूप के रूप में सामने आए, ठीक है। उसके बाद समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त की जानकारी हमें प्रयाग प्रशस्ति से मिलती है, जो कि आपका हरिश्रेण द्वारा लिखा गया है, जिसमें उनके दक्षिण अभियान से लेकर सारे साम्राज्य विस्तार की नीति सामने नजर आती है। और याद रखना है इनकी उपाधि थी धरणीबंद, और जो है कहा जाता था कि इनका घोड़ा जो है वो तीन सागरों का, तीन समुद्रों का पानी पीता है, और ये अपने अपने आप में एक जो है एक प्रतापी पर्सनालिटी थी, ठीक है। उसके बाद याद रखना है कि आपका इन्होंने ही जो है आपका विश्व विजय का सपना देखा था। जिस प्रकार हम सब देखते हैं कि सिकंदर ने जो है विश्व विजय का सपना देखा था, उसी प्रकार जो है आपका समुद्रगुप्त ने भी विश्व विजय का सपना देखा। देन उसके बाद जो है समुद्रगुप्त के बाद आते हैं रामगुप्त। रामगुप्त को जो है प्रशासन मिला और ये अयोग्य शासक थे, जिसकी जानकारी मिलती है देवी चंद्रगुप्तम नामक की बुक से, और वो देवी चंद्रगुप्तम की जो बुक है वो आपका विशाख दत्त द्वारा लिखा गया है। ऐसी क्विक रिवीजन फॉर्मेट में जो है हमें रिवाइज कर लेना है। परीक्षा का पहले सारी चीज़ें हमारे दिमाग में बस जानी चाहिए, ठीक है। और विशाख दत्त द्वारा लिखा गया है जो आपका देवी चंद्रगुप्तम। विशाख दत्त की एक और बुक आती है मुद्रा राक्षस, जिसमें आप हमें मौर्य प्रशासन, मौर्य काल की जानकारी प्राप्त होती है। तो विशाख दत्त की एक पुस्तक है देवी चंद्रगुप्तम, जिसमें जानकारी प्राप्त होती है हमें किसकी, रामगुप्त के अयोग्य होने की। और इन्हीं की बीवी जो थी उनका विवाह जो है किसके साथ हो जाता है, इनकी हत्या के पश्चात। दरअसल बात ऐसी है कि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य जो है रामगुप्त की हत्या कर देते हैं और इनकी बीवी जो रहती है, इनकी जो पत्नी रहती है, उनके साथ विवाह कर लेते हैं और आपका कुशल प्रशासन के लिए सामने आते हैं। देन उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के बारे में चर्चा करें तो याद रखिएगा उत्तर के हिमालय से लेकर नीचे के मालवा और आपका बघेलखंड वाले क्षेत्र तक के इनका प्रशासन रहा है। उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, पश्चिम सारे क्षेत्र में इनका प्रशासन रहा है।
इनके दरबार में जो है नवरत्न रहे हैं और नवरत्न जो नवरत्न थे इनके दरबार में, याद रखना है छात्रों कि नवरत्न जो है वो बहुत फेमस है, उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि क्षपणक जो है वो आपका ज्योतिष शास्त्र से संबंधित है, उसके बाद आपके वराहमिहिर आते हैं, उसके बाद कालिदास, कालिदास मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है किसके किसके शासनकाल में रहे आपके, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में, ठीक है। तो हर एक राजा के बारे में मैं हमेशा बताता हूँ कि एक स्पेसिफिक चीज़ें याद रखनी ज़रूरी है जिससे कि प्रश्न सीधा सीधा पूछता है, ठीक है। अगर रूपक मुद्रा, रूपक मुद्रा या आपका चांदी के सिक्के किसने चलाए तो आपका किसने चलाए, रजत सिक्के किसने चलाए तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के समय में चला। उसके बाद आते हैं कुमारगुप्त। कुमारगुप्त याद रखना है कि नालंदा विश्वविद्यालय, क्या याद रखना है, नालंदा, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय की इसने स्थापना की है ना, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की। उससे पहले याद रख लो भैया, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट कि फाह्यान जो है चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबार में आया और चौदह सालों तक के रहा, ठीक है। उसके बाद है कुमारगुप्त। कुमारगुप्त याद रखना है, कुमारगुप्त से नालंदा विश्वविद्यालय याद रखना है कि उससे आपका उसी उन्हीं के शासनकाल में बना। देन उसके बाद आपका आते हैं स्कंदगुप्त। तो स्कंदगुप्त के समय में याद रखना है हुणों का सबसे बड़ा ज़्यादा आक्रमण हुआ, ठीक है। हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं अभी, सारी चीज़ों को एकदम क्विक रिवीजन फॉर्मेट में सारी चीज़ें याद कर रहे हैं, सिर्फ इतना ही देख के। हुणों का आक्रमण याद रखना है, ठीक है। उसके बाद याद रखना है अपना भानुगुप्त। भानुगुप्त में याद रखना है आपका एरण अभिलेख, जिसमें क्या पता चलता है आपका सती प्रथा का उल्लेख मिलता है, ठीक है। सती प्रथा, सॉरी सती प्रथा का उल्लेख मिलता है, इस प्रकार से याद रखना है। देन उसके बाद याद रखते हैं विष्णुगुप्त जो है सबसे अंतिम शासक रहा और गुप्त शासन से जो राजाओं से प्रशासकों से जो प्रश्न पूछे जा सकते थे पिछली कक्षाओं में हमने अच्छी तरह से कर लिया, ठीक है। और याद रखना है कि आज हमारा प्रारंभ हो रहा है जो गुप्तकालीन संस्कृति है और जितने भी आपका मतलब विकसित हुई सारी चीज़ें, उन सब सारी चीज़ों को चर्चा अब हम करेंगे आगे। आगे बढ़ते हैं। आशा करता हूँ इतनी बारी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। यहाँ देख सकते हैं कि हुणों का आक्रमण हुआ और हुणों का आक्रमण कैसे हुआ, किसके शासनकाल में हुआ, मैंने बताया था स्कंदगुप्त। सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए तो आपका स्कंदगुप्त जो था, स्कंदगुप्त के शासनकाल में क्या हुआ था आपका, हुणों का आक्रमण हुआ था, ठीक है। उन्होंने पराजित भी किया। भीतरी अभिलेख से जानकारी मिलती है कि आपका मध्य प्रदेश भीतरी अभिलेख से जानकारी मिलती है कि हुणों को जो है निष्कासित किया था। तो हुणों द्वारा भारत में आक्रमण गुप्त काल में हुआ, ये सही है। हुणों का कुमारगुप्त से प्रबल मुकाबला हुआ, ठीक है। तो कुमारगुप्त से प्रबल मुकाबला हुआ। अगर कहा जाएगा कि सबसे ज़्यादा आक्रमण किसके समय हुआ और भगाया किसने, तो स्कंदगुप्त ने, लेकिन कुमारगुप्त के साथ भी जो है आपका प्रबल मुकाबला हुआ। स्कंदगुप्त से पराजित किया। प्रसिद्ध शासक जो है आपके, अगर हुणों के प्रसिद्ध शासक कहा जाए तो आपका तोरमान और मिहिर कुल नाम के शासक थे, ठीक है। तिगिन, अगर तिगिन हुणों का प्रथम राजा था, ठीक है, ये पूछा जा सकता है लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। यशोवर्मन ने हुणों को सत्ता उजाड़ी। उसके बाद है मंदसौर अभिलेख से इसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है, ठीक है। मंदसौर अभिलेख से और भीतरी अब ठीक है, इतना ही याद रखना है, भीतरी अभिलेख याद रखोगे तो पिंच करेगा दिमाग में, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ये अगला है गुप्तकालीन संस्कृति। गुप्तकालीन संस्कृति देखा जाए तो आपका गुप्त कौन से धर्म के थे, जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे विद्वानों के अलग अलग मत रहे हैं, लेकिन याद रखना है वैष्णव धर्म के आपके अनुयायी थे, ठीक है। अनेक शासकों ने परम भागवत की उपाधि धारण की, लेकिन सबसे पहले किसने धारण किया था परम भागवत की उपाधि? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने, ठीक है। उसके बाद है इस काल में वैष्णव धर्म चरम सीमा में था, बिल्कुल सही। इस काल में विष्णु शिव की संयुक्त रूप से पूजा, और अधिकतर अगर विष्णु जी और शिव जी की अगर प्रतिमा अगर मिलती है गुप्तकालीन प्रतिमा, तो है जो आपका गुप्तकालीन से संबंधित है। मतलब कहा जाने, कहे जाने का मतलब यह है कि अधिकतर अगर शैव धर्म हो गया और आपका क्या बोलते हैं विष्णु जी की मूर्ति आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। हम पढ़ेंगे, आपका स्थल से रिलेटेड भी प्रश्न बनाएंगे, लेकिन याद रखना है कहाँ कहाँ किससे कौन से काल से संबंधित है, तो गुप्त काल से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा अगर देखा जाए तो शिक्षा का स्तर जो था, ये लिखने का उद्देश्य ये है, बहुत सारा चीज़ टाइप नहीं हुआ है इसमें, क्षमा चाहूँगा। याद रखिएगा शिक्षा का स्तर जो था वो उच्च था। और याद रखिएगा नालंदा विश्वविद्यालय का जो है आपका निर्माण कराया गया था किसके शासनकाल में? कुमार गुप्त के शासनकाल में। और शिक्षा में ऐसा ही नहीं किसी बौद्ध शिक्षा, सभी प्रकार की शिक्षा का जो है यहाँ व्यापक रूप से जो है आपका मतलब विस्तार रहा है। आपका देखा जाए कि अगर चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में देखा जाए तो शिक्षा और जो है दार्शनिकों दार्शनिकों से जो है पूर्ण रूप से जो क्या था भरा हुआ दरबार था उनका, ठीक है। तो इस प्रकार से समझना है, आगे बढ़ते हैं। ये अगला है चित्रकला। अगर देखा जाए चित्रकला तो चित्रकला में अजंता एवं एलोरा की गुफाएं भी देख सकते हैं आप, जिसमें सीधा सीधा दिखाई देता है कि आपका वो गुप्तकालीन संबंधित है। अब कौन कौन सा है देखिए, तो गुप्तकालीन से उत्तम उदाहरण जो है महाराष्ट्र के प्रांत में औरंगाबाद कहाँ है, औरंगाबाद में स्थित अजंता की गुफाओं में मिलती है, ठीक है। <coughs> ग्वालियर में देखा जाए तो बाघ की गुफाएं, ठीक है। उसके बाद आपका ये मरणासन्न की मूर्ति हो गया, राजकुमारी महात्मा बुद्ध की है ना, गिरि त्याग की मूर्ति, तो ये सब सारी चीज़ें जो है अगर देखा जाए तो गुप्तकालीन संबंधित है। कुछ जो गुफाएं हैं जो कि गुप्तकाल से संबंधित है, प्रश्न नहीं पूछता है, लेकिन इतनी सारी चीज़ें याद रखना है कि अजंता एवं जो है आपका एलोरा की गुफा जो है उसमें गुप्तकालीन साक्ष्य प्राप्त होते हैं। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है, अगर देखा जाए कि कौन सा अभिलेख किस शासक से संबंधित है तो सीधा प्रश्न पूछा जाता है, तो इसे याद रखना जरूरी है। समुद्रगुप्त से क्या क्या बताया मैंने, समुद्रगुप्त जो है प्रयाग प्रशस्ति और एरण अभिलेख प्रशस्ति यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। एरण एरण अभिलेख जो है आपका मिलता है भानुगुप्त का, लेकिन समुद्रगुप्त की भी जानकारी मिलती है उसमें। चंद्रगुप्त द्वितीय जो है सांची अभिलेख, उदयगिरी शिलालेख है ना, महरौली से प्रशस्त अभिलेख, कुमारगुप्त मंदसौर अभिलेख है ना, ये सब सारे जितने भी अभिलेख है इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और एक बार अच्छे से पढ़िएगा, दिमाग जो है पेपर हॉल में जो है स्ट्रोक करेगा और सारी चीज़ें याद आएंगी, ठीक है। कम से कम जो है दो तीन बार इसे रिवाइज ज़रूर करिएगा, दिमाग में बैठ जाएगा। टिपिकल वर्ड्स होते हैं लेकिन याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये अब जो है हमारा प्रश्न चालू होता है। अब देखिए प्रश्न जो है किस प्रकार से पूछा जाता है। इससे गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? याद रखिएगा गुप्त का शासन काल में अगर सबसे प्रमुख अगर जो है अगर मतलब कहा जाए कि आय का सबसे प्रमुख स्रोत कौन सा था, तो याद रखिएगा कृषि। क्या था? सबसे पहले याद रखना है कृषि। कृषि जो है आपका आय का, ऐसे नहीं लिखते भाई, कृषि, ठीक है, कृषि जो है आपका आय का सबसे प्रमुख आपका स्रोत रहा है। और कृषि आय का सबसे स्रोत रहा है तो भूमि से क्या प्राप्त किया जाता था? कर। और कितना कर, कर प्राप्त किया जाता था? तो एक बटे छः भाग भूमि का। तो यहाँ दिख रहा होगा उपज का चौथा भाग, छठा भाग, तो आपका उपज का छठा भाग, ठीक है, उपज का छठा भाग, जमीन का नहीं, उपज का छठा भाग लिया जाता था। आगे बढ़ते हैं। किस शासक वंश में मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान किया जाता था? याद रखिएगा कि गुप्त काल एक ऐसा काल रहा है जिसमें ब्राह्मण एवं जो है ब्राह्मणों को सबसे ज़्यादा भूमिदान किया जाता था, ठीक है, ग्राम अनुदान किए जाते थे। आगे बढ़ते हैं। प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्ण युग कहा जाता है? सीधा सीधा आंसर इसका गुप्त काल को स्वर्ण युग कहा जाता है, ठीक है, इतना समझ में आया है ना, क्लियर है, क्लियर होते जा रहा है सारा चीज। आगे बढ़े। अगला है, गुप्त साम्राज्य द्वारा निम्न में से किन्हें कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी? ओके ठीक है, लगाओ भाई इसका आंसर। अभी मैंने इसका कंसेप्ट बताया थोड़ी देर पहले, अब आपको आंसर लगाना है, ठीक है, लगा लिया होगा आप लोगों ने अभी तक के। तो ब्राह्मणों को जो है आपका क्या <clears throat> कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी। तो गुप्त शासनकाल से जितने भी प्रश्न हो सकते हैं और आगे पूछे जा सकते हैं वो सारी चीज़ें हम कवर करते जा रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये, ठीक है, ये इंग्लिश मीडियम वाले लोग को नीचे में नहीं दिख रहा होगा भाई, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। प्राचीन भारत में सिंचाई कर को कहते थे। प्राचीन भारत में या गुप्त काल के शासनकाल में सिंचाई कर को कहते थे बिदक भागम, ठीक है। अब हमारे छत्तीसगढ़ी हम कहते गा कि बिदक के भाग गई, तो पानी कैसे भागता है, बिदक के भागता है ना, तो बिदक भागम ऐसे याद रख सकते हैं भाई, है ना। ये मत बोल देना कि सर बिदक भागम वही हवा का, ऐसे नहीं। तो क्या है बिदक भागम जो है क्या है आपका सिंचाई कर, है ना। एक थोड़ा सा इंटरेस्ट भी आना चाहिए ना, थोड़ा सा अप एंड डाउन चलते रहना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं दिन भर जो है हे, हे, हे नहीं करना है भाई, जो है आपका बिदक भागम याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक छह है, निम्नलिखित में से किसका प्राचीन भारत में आयुर्वेद शास्त्र से संबंध नहीं है? ये प्रश्न कराया जा चुका है, ठीक है, क्षमा चाहूंगा फिर से आ गया। तो भास्कराचार्य का नहीं है, ठीक है, धन्वंतरी का है, चरक का है, सुश्रुत का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लीलावती के लेखक, ये भी प्रश्न कराया जा चुका है, तुरंत आंसर लगाया जाए आप लोगों के द्वारा, ठीक। तो क्या है लीला, लीलावती के लेखक कौन है? लीलावती के लेखक है भास्कराचार्य, ओके।
अगला प्रश्न है हमारा, गुप्त काल में लिखित sanskrit नाटकों में स्त्री और शूद्र बोलते थे। ठीक है भाई, वर्ण व्यवस्था का तो बहुत बड़ा उल्लेख रहा है उसमें। ठीक, sanskrit, प्राकृत, पाली या शौरसेनी। तो याद रखिएगा जो स्त्री और शूद्र लोग जो हैं उस, उस घटना के दौरान जो है आपका प्राकृत भाषा बोलते थे। लेकिन अगर ब्राह्मण लोग अगर इसमें इसी में प्रश्न पूछ दिया कि गुप्त काल में लिखित आपका sanskrit नाटकों में ब्राह्मण लोग किसका कौन से मतलब आपका भाषा का उपयोग करते थे, तो याद रखिएगा वो उपयोग करते थे sanskrit का। ठीक है, तो इस प्रकार से भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, आगे बढ़े, क्लियर है? आ, मैं क्या बताया, गुप्तकालीन लिखित sanskrit नाटकों में स्त्री और शूद्र बोलते थे, तो स्त्री और शूद्र बोलते थे प्राकृत। लेकिन अगर ब्राह्मण पूछ बैठा तो ब्राह्मण पूछ बैठा तो उसलिए बोला मैं आपको sanskrit बोलते थे ब्राह्मण लोग। ठीक है, तो ये आपका स्पेसिफिकेशन है। आगे बढ़े, अगला है सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य प्राप्त हुआ। तुरंत आंसर लगाओ, इसको बताया हूँ, कितने बार बता चुका हूँ, दो चार बार पांच बार। ठीक है, लगा लिया आंसर, ठीक, वेरी गुड। क्या होगा आपका? एरन अभिलेख, भानुगुप्त। ठीक है, आगे बढ़े। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से किस एक पत्तन से संचालित होता था? ठीक है, चलो लगाओ भाई, लगाओ इसका आंसर। आपका ताम्रलिप्ति, बंगाल वाले क्षेत्र का जो ताम्रलिप्ति था ना, वहां से ही पत्तन से ये आपका संचालित होता था। और याद रखना है कि ये भड़ौच, काम्बे, कल्याण, ये सब सारे बंदरगाह ही हैं उद्योग के लिए प्राचीन भारत के। लेकिन अगर स्पेसिफिक पूछ बैठा कि गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से <coughs> किस एक पत्तन से संचालित होता था, तो बंगाल वाले ताम्रलिप्ति वाले क्षेत्र से आपका संचालित होता था। ऐसे नक्शे में बना के देख लो कि ये आपका मान के रहा आपका भारत, ठीक है, तो ये बंगाल वाला क्षेत्र है और ये गुप्तकालीन क्षेत्र का ताम्रलिप्ति है, जहाँ से आपका पत्तन नगर रहा है और यहाँ से व्यापार का संचालन होता था। ठीक है, ये तीनों पत्तन है, भड़ौच, कल्याण, काम्बे वाला क्षेत्र। आगे बढ़े, ये रहा आप लोगों का प्रश्न का लास्ट में पूछा गया प्रश्न जिसका उत्तर नहीं दिखाई दे रहा है, मैं बता देता हूँ। विक्रम संवत कब चालू हुआ? फिफ्टी एट एडी हो जाएगा, तो ए का हो जाएगा फोर, दिख रहा है कहाँ कहाँ दिख रहा है, ए का <coughs> फोर इसमें दिख रहा है, इसमें दिख रहा है, ठीक है भाई, ठीक है। विक्रम संवत, शक संवत सेवेंटी एट एडी, शक संवत सेवेंटी एट एडी मतलब बी का तीन, बी का तीन कहाँ दिखाई दे रहा है?
सॉरी थोड़ा गला मेरा खराब है आज। तो शक संवत क्या था बताया मैंने, सेवेंटी एट एडी, तो एक तीन यह दिखाई दे रहा है। गुप्त संवत तीन सौ बीस, तो सी का टू हो जाएगा, सी का टू हो गया तो ये तो रहा आंसर भाई, ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। तो आप लोग जो जो बच्चा सही उत्तर दिया है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा। इधर से आंसर ये लगा सकते हैं। देन उसके बाद जो है ये रहा आज का प्रश्न। ये आज का प्रश्न आप लोगों के लिए कुछ इस प्रकार से है, देख सकते हैं कि देवी चंद्रगुप्तम नाटक के लेखक का नाम है, क्या है भाई? कालिदास, शूद्रक, हरिसेन या विशाखदत्त। इसका आंसर तो देना चाहिए आप लोगों को, कितने बार इसका कहानी बता दिया है ना। आशा करता हूँ आप लोगों को इतना समझ में आया होगा। इसी के साथ छात्रों इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।